तो फाइनली अभी हम लोगों ने इस्तियारी विलेज क्रॉज कर लिया और हम लोग पहुशने वाले हैं कि लार जो किया हमाचल प्रदेश में और अभी अभी हम लोगों ने पूरी पहाड़ी हमारे सामने गिर के आ गे थी और हम लोगों को अपने हाथों से बड़े बड़े पत्तर हटा के अब बिलकुल एकदम एच पे गाड़े निकालनी पड़ी हैं तो उसका मैंने वीडियो बनाया है वीडियो शॉट किया है लकिली मेरा गोप्रो अन था तो वो मैं अभी आप लोगे साथ आके शेयर कर रहा हूं जरूर देखेगा मजा आएगा उसको चलो लगाओ जो लगाओ जो लगाओ जो बस हो गया हो गया थेखेलो कर दो लगाओ निकल जाएगी अबस एक पत्थर हो अरह ताना है किसी तरह अगर अगर अभी हाथ से पत्थर लगा के वर्सिस को तो मैं निकाल के ले आया हूं वर्सिस ही में इस्यू था विकॉस इस अ बिग हैवी बाइक अब मैं जड़ा अपनी एक्सपल्स को भी ले आता हूं अभी पंदरा मिनट पहले ही यहां पर यह रेंड्स्लाइड हुआ है और पूरी के पूरी है यहां से न पहाड़ी नीचे उतर के आई हुई है तो पंकज भाई मेरी बाइक को लाने का टेंप्ट कर रहे हैं क्योंकि यहां से हम अभी मैं अभी वर्सिस को निकाल के लेकर आया है यह पंकज भाई मेरी बाइक लेकर आ रहा है है अगर यह एक्सक्राइड भी निकल आई है चालो अगर हम लोग इस लेंड साइड साइड नहीं निकलते लाओ भाईजी आराम से थेंक्यू फिर मुलाकात होते हैं अगर हम लोग यहां से मैनेज करके नहीं निकलते तो फिर आज हम यहीं फच जाते हैं इंदा मिडल आफ नोवेर अभी भी रस्ता आगे काफी खराब है और हम लोगों कवर करना है अभी अराउंड 37 किलो मीटर्स और रस्ता है ऐसा ही रहने वाला है अब निकले हैं तो पहुचेंगे भी मिलते हैं फे थोड़ी देर में रूड पे